इस वीडियो की जानकारी इंटरनेट से ली गई है. इस दवा का उपयोग करने से पहले डॉक्टर की सलाह निश्चित रूप से आवश्यक है. इस वीडियो को देखने के बाद यदि आप किसी भी दवा का उपयोग करते हैं तो हम किसी भी दुश्प्रभाव के लिए जिम्म रूप से इसे लेना चाहिए. अगर आप औस्टियो परोसिस के इलाज के लिए इसका इस्तेमाल कर रहे हैं तो आपको अन्य दवाएं भी दी जाएंगी. यह दवा केवल इलाज के पूरे कोर्स का एक हिस्सा हो सकती है. इसमें आपके आहार में बदलाव करना और केल्शिय लेते हैं तो आपको कमजोरी, मांस्पेशियों में दर्द या अपने मुह में धातू का स्वाद आ सकता है. अगर आप ऐसे किसी भी दुश्प्रभाव का अनुभव करते हैं तो अपने डॉक्टर के साथ बात करें. वेलक्षनों को कम करने या उनका इलाज करने में आपकी मदद कर सकते हैं. इस दवा को लेने से पहले, अगर आपके रक्ट में केल्शियम का उच्च स्तर हैं या अगर आपको दिल, किड्नी या लिवकी कोई बीमारी है तो अपने डॉक्टर को बताएं. कुछ अन्य दवाएं विटामिन D3 के अफशोशन को कम कर सकती हैं. बहुत अधिक मात्रा आपके बच्चे को नुक्सान पहुचा सकती है. अपने डॉक्टर से चर्चा करें. एकवाशाइन टेबलेट के मुख्य इस्तेमाल एकवाशाइन टेबलेट के लाब. आम तोर पर आपका शरीर धूप से विटामिन D बनाता है, लेकिन अगर आपके शरीर में इसकी पर्याप मात्रा उपलब्ध नहीं है तो यह दवा आपको सप्लीमेंट के रूप में दी ज रमता को बढ़ाता है. ट्रीट्मेंट ओफ ऑस्टियोपरोसिस ऑस्टियोपरोसिस एक सामान इस्थिती है जो हड्डियों को कमजोर बनाती है, जिससे वे नर्म हो जाती है तथा उनके तूटने की संभावना बढ़ जाती है. यह ज्यादातर महिलाओं में मैनोपॉस के बा अदद मिलेगी और इनके कमजोर और तूटने की संभावना कम हो जाएगी. नियमित व्यायाम विशेश रूप से वजन कम करने वाले व्यायाम कैलशियम और विटामिन D युकता हार लेकर और शराब वतमवा को कम करके आप अपनी हड़ियों को ताकतवर बना सकते हैं. एक एकवाशाइन के सामान्य साइड इफेक्ट कोई आम साइड इफेक्ट नहीं देखा गया. एकवाशाइन टेबलेट का इस्तेमाल कैसे करें इस दवा की खुराक और अनुपान की अबधी के लिए अपने डॉक्टर से सलाह लें. इसे साबुत निगल लें. इसे चबाएं, क उचले या तोड़े नहीं. एकवाशाइन 24 टेबलेट को भोजन के साथ लेना बहतर होता है. पूरा वीडियो देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद.